नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ केले के कोफ्ते की recipe शेयर किया था। उस recipe में मैंने आपसे कहा था कि जो छिलके हैं उन्हें फेंकिए नहीं, क्या करना है इन छिलकों के साथ, आज मैं आपको यही बताऊंगी। आज हम केले के छिलकों से cutlet बनाएंगे। अगर कभी कोफ्ते में आपका जो मिक्सचर है वो कम पड़ जाए, तब भी आप इन छिलकों को फाइन पेस्ट बनाकर कोफ्ते के मिक्सचर में डाल सकती हैं, टेस्ट अच्छा आता है। बहुत ही जल्दी ये recipe बनके तैयार हो जाएगी, बहुत कम वक्त में ये तैयार हो जाती है। तेल और मसाले भी बहुत कम लगते हैं। आप इसे किसी को भी बनाकर खिलाएं, जब तक आप बताएंगे नहीं लोग समझ नहीं पाएंगे कि ये cutlet है किस चीज़ का। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। इसके लिए सबसे पहले मैंने बॉईल किया हुआ केले के छिलकों को ले लिया है और इन्हें बिल्कुल पतला पतला काट लिया है। इन्हें काट लेने के बाद अब हम एक ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और जो छिलकों को मैंने काट कर रखा था, चूँकि मेरे पास बहुत ज़्यादा है तो इसे मैंने दो बैच में पेस्ट बनाया है। आधा अभी डालकर थोड़ा सा पानी डालें और पानी दे के फाइन पेस्ट बना लेना है। पहला बैच निकाल लेने के बाद अब हम सेकेंड बैच पेस्ट कर लेंगे। जो सेकेंड बैच के लिए हमने छिलकों को ग्राइंडिंग जार में डाला है, अब हम इसमें डालेंगे लहसुन और डालकर इसे लीड लगा के फिर ग्राइंडिंग जार में पेस्ट बना लेंगे। लहसुन इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ करना है। लहसुन डालें और पानी डाल दें। मैंने इसमें पूरे दो लहसुन को यूज़ कर लिया है। लहसुन डालकर इसे फाइन पेस्ट बना लेना है। पेस्ट तैयार है। आधा इससे हम रख लेंगे, इससे हम chutney बनाएंगे। अब जो पेस्ट हमने इस कटोरे में रखा है, अब हम इसमें आलू डाल देंगे। एक बड़े साइज़ के आलू को बॉईल कर लिया है, इसे छील कर इस तैयार पेस्ट में डाल दें। अब हम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। ये छोटे साइज़ के दो प्याज हैं। प्याज डाल देने के बाद इसमें चार hari mirch डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। केले के chilke जो हैं, ये मेरे पास हाफ दर्जन केले थे, ये इन्हीं के chilke हैं। अब हम इसमें namak डाल देंगे। namak आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग दें। namak देने के बाद इसमें काले मिर्च पाउडर डाल देना है। काले मिर्च पाउडर देने के बाद इसमें पाँच चम्मच chawal ka aata डाल दें। मैंने काले मिर्च पाउडर यूज़ किया है, आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी ले सकती हैं। पाँच चम्मच chawal ka aata दे के इसे अच्छे से मिक्स कर लें। chawal ka aata भी आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकती हैं, ज़्यादा हो जाने से ये फिर ड्राई हो जाएगा।
अच्छे से मिक्स करके रख लें और अब कढ़ाई गैस पर चढ़ा दें। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तब हम इसमें तेल डाल देंगे। तेल दे देने के बाद जो तैयार हमारे पास मिक्सचर था उससे छोटा-छोटा पोर्शन लेके cutlet का शेप दे दें और तेल में डाल दें। तेल में देने के बाद इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेना है। ऐसे ही मैंने बाकी के कटलेट्स को तैयार कर लिया है। इसे तेल में देने के बाद थोड़ी देर तक एक तरफ से इसे अच्छे से फ्राई हो जाने दें। अब इसे हम पलट देंगे और ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। दूसरी तरफ से भी इसे फ्राई करके निकाल लेना है। अब हम सेकंड बैच तैयार करेंगे। सेकंड बैच में भी सेम ऐसे ही छोटे-छोटे कटलेट्स तैयार करके हम तेल में डाल देंगे। यहाँ मैंने सरसों तेल यूज़ किया है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों तेल से टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। ये भी सेकंड बैच जो मैंने अभी दिया था ये भी तैयार है। इसे भी हम पलट के एक बार थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे और फिर निकाल लेंगे। kele k chilke ka cutlet तैयार है। अब हम chutney बनाएंगे। जो पेस्ट हमने रखा था इसमें मैंने दो hari mirch को काट कर डाल दिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग namak और एक नींबू को निचोड़ कर इसका रस निकाल दिया है, nibu ka rash डाल देना है। इसे हम एक बार बस ग्राइंडिंग जार में चला लेंगे और chutney तैयार है। chilke से ही आप cutlet और इसको डिप करने के लिए chutney दोनों बना सकती हैं। ये बना कर देखें, ये बहुत टेस्टी बनता है, हर कोई बहुत पसंद करके खाएगा। नेक्स्ट जब भी आप कर-, कोफ्ते बनाएंगी आप छिलकों को फेंकेंगी नहीं, ये इतना अच्छा बनता है। ट्राई ज़रूर करें और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी और कैसी रेसिपीज़ आप देखना चाहती हैं, ये मुझे कमेंट करके बता सकती हैं। अगर यूट्यूब में मुझे देख रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर फेसबुक में देख रही हैं तो फॉलो करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.